दान मंतरी मोधी तक ये बात तो नहीं पहुचाते ना, ब्यूरोक्राइसी, अब ये सरकारी बताईगी कि जो उन्होंने दावा किया था वो पूरा क्यों नहीं कर पा रही है, बात वही है ना, बात तो पहुची है लेकिन सरकार अंदी और बहरी बनी और जब उसको एक दिन कुछ चीज को मानना पड़ेगा, गलत मांग हम कर नहीं रहे हैं, तो सरकार की मीडिया जो है, वो पास तक नहीं फटकती, ये तो आपकी जो कोटी-कोटी आप लोगों को धन्यवाद है, पारलियामेंट नजदीक होने के बाद भी, आपकी गोधी मीडिया और मोधी मीडिय ये तो हमारे नजदीक ही नहीं आ रही है, किस तरह शेशेनिकों का सोशन हो रहा है, इस सोशन के खिलाप में हम जो है, यहाँ आवाज उठाने हर राग्जे से आ रहे हैं अबी मैं दिली के जंदर मंतर पे महजूद हूँ और आपको लगातार एक ख़बर से रूबरू कराते आई हूँ किस तरीके से पुर्विसायनिक जो हैं धरने पे बैटे हूए अपनी मांगों को लेके, और आरोपी की मांग है और ये लोग लगबक साथ एकसर दिन हो गया का भी तक ये लोग धरने पे हैं, इन लोगों से पूछने आप से में ये पूछना चाहती हूँ कि सबका सासा बीकास हो रहा है, परदान मंतरी मोधी जो है, वोर्डर पे जाते है परदान मंतरी मोधी ताक ये बात तो नहीं पहुचाते ब्यूरोक्रेसी हो कि सब गेड़ तो ब्यूरोक्रेसी करती है, दान मंत्री ने देखो बहुत अच्छा किया है, फोज के लिए खाना बढ़िया कर दिया, वर्दी बढ़िया कर दी, मिलने भी जाते हैं, त्योहार पे, दिवाली पे, होली पे, सेनिकों के लिए अच्छे हैं, मोधी गलत नहीं है, लेकिन मोधी तक बात तो नहीं पहुंचती है, अब यह तो सरकारी बताईगी, लेकिन हमारी जो मांगे हैं, जो कुछ इन्होंने जो एनाउंस्मेंट किया था, इन्होंने रूल खुद बनाए थे, जो भी है, वो उसमें कुछ डिफरेंस है, वो पूरा नहीं कर रहे है, वो पूरा करव पहुंच गई होगी, क्या कारण है, जो भी तक आप लोग की जो यह विसंगतियां इसको खतम नहीं की जा रही है, अब यह तो सरकारी कर सकती है, हम अपनी विसंगतियों को पहुंचाने का काम उन्हों तक कर रहे हैं, जब आती है, गवर्मेंट में जब सत्ता भार समालने के लिए तो बोलती है जवान, किसान, मजदूर, महिला, तो आज जवान इस सिस्थी में क्यों है, अब यह सरकारी बताएगी कि जो उन्होंने दावा किया था, वो पूरा क्यों नहीं कर पा रही है, बात वही है न, जब लोग जब बॉर्डर पे रहते हैं, तो वहां पे ज मोदी जी अब कैसे आएंगे, वो एक मोदी जी है, कहां कहां जाएंगे, यह बात वहां तक पहुंचेगी, उनको आदेश देना होगा, अभी तक आपको लग रहे है, पहुंची ही नहीं है, लेकिन हमारी मांगें पूरी हो जाएंगे, जब तक सर यहां पे बैठे रहेंग जब तक हमारा मांग को पूरा ना करने तक हमारा पूर्ण सायनिकों को पूरा यहां में बैठे रहेगा, ताकि हमारा पूर्ण सायनिकों का जब मांग है, अभी का जिन्दा बुज़री पूर्ण सायनिकों का एक अनेकता में एकता होने के लिए, अभी का सायनिक कुछ दिन सब्सक्राइब बहुत प्यार करते हैं जबान की बात हमेशा कहते हैं कि हमारे जवान हमारे किसान हमारे महिलाय हमारी मज़दूर सबकी बात करते हैं तो आप लोग साथ दिन क्यों नहीं सुन रहे हैं अभी तक बात इसे कि हर कदम बरा अधिकर बन जाता है सब का बात सुनने के लिए वाकफा लगता है उसी वाकफा को पूरा करने के लिए समय लगता है उसी समय को हम पूरा ना करने से हमरा मांग को पूरा ना करने पर हम जब तक यह सर गुजरना दो एकसार्मी के और उइन डियुकों पूरर को प्रान Państwo से बात करेंगे कि सब कुछ तो अच्छा चल रहा है, जवानों की बात करते हैं, किसानों की बात करते हैं हमारे प्रदान मंती, तो आप लोग क्यों धरने पे हैं? हमारे साथ में और फ़ी वन टू के अंदर वेतन विसंगतिया हुई है, उसको लेकर के हम लोग अंदर ने बैठे वे हैं, और यह जब तक जारी रहेगा, जब तक सरकार हमारी बात को नहीं माल लेती है, जो हमारी बात है वा बिल्कुल जाइज है, और इस बात को आप सरकार पहुंचा है, यह मीडिया का काम है. वो तो ठीक है, सरकार तक तो पहुंची, आपको क्या लगते है, सार दिन से यहाँ है, सरकार तक बात नहीं पहुंची होगी? बात तो पहुंची है, लेकिन सरकार अंदी और बहरी बनी हुए है, और जब उसको एक दिन चीज को मानना पड़ेगा गलत मांग हम कर नहीं रहे हमारे साथ में जो भेद्वा हुआ ना आप बोल रहे हैं सरकार अंदी और बहरी बनी हुए एक तरफ तो परदान मंत्री जाते हैं बॉडर पे मिठाईयां के खाने के लिए होली मनाने के लिए जाते हैं उनका सेना के साथ लगा है हर ब मुझे लिए आपको सब पता है जाओ और प्रिक अंदर ऑप्शन को कितना दिया तीन पर्शेंट ऑफसर और सत्यान परसेंट जवान जवानव क्या मिला ओर पिम देख नहीं रही हो पेपर लेकर देखो किसको कितना पेशा गया है जवान उको कुछ नहीं मिला हमारी जो ज सब्सक्राइब करें लेकिन इसमें बहुत वीशंगतियां यह वीशंगतियां दूर होनी चाहिए आपकी जो जातें चाहिए टो हैं सर्कार से डायरेक्ट उनकी बात होती है कभी नहीं कॉले कि कि मंत्री नहींया आये कोई नहीं आया लेकिन जब बीँल मंत्री ने च Perhapsound कोई कुछ नहीं मला परदानमंत्री जी तक जाती है या नहीं जाती है जाती है नहीं जाती है आप हमें हमारे अफसरों के खिलाव कर रहे हैं क्या भी आपने कभी पूचा अपसरों के कि आपको इस ORP में कितना मिला, आप हमारे से तो पूचने आगे, उनसे पूचा उनको कितना मिला, किसी मेडिया ने पूचा उनसे कि आपके अकाउंट में कितना है और हमारे अकाउंट में कितना है, पूचा आप लोगें, शाट दि कि नहीं मान रही है कुछ नहीं मान रही है अब यह तो आप बेटर जानती है हमारे से आप मीडिया बादें पूंच रहे हैं जवानों की सचाही सरकार तक पूंच नहीं रही क्या लग रहा है क्या लग रहा है सर की सरकार तक आप लोग की मांग नहीं पूँच रही है हमारी तो सरकार की मीडिया जो है वो पास तक नहीं फटकती ये तो आपकी जो कोटी-कोटी आप लोगों को धन्यवाद है कि आप लोग जो है हमारी आवाज को जो है जन जन तक पहुचा रही है लेकिन पार्लियामेंट नजदीक होने के बाद भी आपकी गोदी मीडिया और मोदी मीडिया ये तो हमारे नजदीक ही नहीं आ रही है कि किस तरह शेशेनिकूं का सोशन हो रहा है इस सोशन के खिलाफ में हम जो है यहाँ आवाज उठाने हर राग्जे से आ रहे हैं तो हमारा यही कतन है कि जो है इस सोशन को मिटाने के लिए आप हमारा साथ दीजिए और ताके इंशेनिकू का उद्धार हो सके आपने बोला कि सरकार बहरी घुंगी हो गए यह सरकार तक बात नहीं पहुचे लेकिन जब प्रधान मंत्री बॉडरों पे जाते हैं मिठाई खाने के लिए होली दिवाली मनाने के लिए हमेशा जवानों की बात करते हैं तो अभी क्यूं नहीं सुन रहे हैं मैं आप से कहूं कि प्रधान मंत्री जी जब वहां जाते हैं तो गिने चुने चम्चूं को वहां पर जो है अधिकारी लोग तयार कर देते हैं वो प्रधान मंत्री जी के पास जो है असली जवान जो है पहुचे नहीं पाते हैं उनका दुखड़ा जो है वो सुनाने के लि आप लोग के जो मेमोरेंडम होगा वह परदान मंत्री के अफिस गया होगा पीमो आफिस सबको मालूम होगा कि दो माइने से आप लोग धरने पर आप जानते हैं कि आप अंदी बहरी गोंगी सरकार थोड़ी है गुंगी सरकार चल रही है क्या ये गुंगी सरकार नहीं है इनके पास में आल पिन गिर रही है तो भी वो मोदी जी के पास में सूचना पहुंसती है लेकिन क्या है कि ये जो है नहीं शब्द यूज नहीं करना चाहता कि हमारे जो अधिकारी है उन अधिकारियों ने उनको जो है गिरफ्त में ले रखा है अब वो जो ना इधर के रहे ना उधर के सनम उनके हालात खराब है नेता क्या करें क्योंके जो है गिरफ्त में तो ये जो अधिकारी है ये कानून बनाते हैं आजादी के 75 साल का अमरेत महुत सब देश मनानी जा रहा है और उसके बावजूद भी इनको ये पता नहीं है कि अंग्रेज के बनाए हुए कानून शेना में चल रहे हैं जवानों के साथ एन्शियो के साथ में अन्याय हो रहा है एक सवाल और है आप लोग मोदी जी का गुंगान कर रहे हैं कि मोदी जी बहुत अच्छे हैं आपने भी बोला लेकिन जो सत्पाल मलिक जो है वहां जम्मू कस्वीर के गवर्नर जो रह चुके हैं उन्होंने कहा है कि फुलमामा हमले में उन्ह को जो है दूसरी जो है जो है चमचा गिरी के लिए दूसरी पोश्ट नहीं दी जाती थी लेकिन आज हमारे जो है आपको मालूम है एक शीन शी मरे कैसे मेरे क्योंकि यदि वो दुबारा नहीं बैठते लोब नहीं करते तो वो मरते नहीं और मरते नहीं तो जो है हमारा एक अनुभवी जनरल जाता नहीं तो ये क्या है कि ये किसी को गवर्नर मना देते हैं किसी को अमबेशनर मना देते हैं और बाहर भेज देते हैं ये सब जो है इनकी भ्यूह रचना है राजनीतिग्यू की उससे न्याई हो रहा है शोशन हो रहा है देश का भी हो रहा है सेनिकों क कौन कर रा है जो कुर्षि बाठी विये ओर कों कर रहा है पुल्मामा हमले करें पेंदर दौशी जो है जब हमारे नियम बने हुए सेना में के पांच जो है गाडियों के बांद में अधिकारी डाली जाएगी वो अधिकारी जो है ना उस पीछा चलेगा डिवाइड़ लेकिन ये अधिकारी सारे के सारे एक ही गाड़ी में बढ़ के चलेगे और जवानूं को एक ही गाड़ी में फ़र दिया इसलिए दुरगट न हुई क्या लग रहा है कब तक आप लोग को ने आपकी मांगे पूरी की जाएंगी साथ दिन तो हो चुका है और जब तक मांगे पूरी नहीं होगी तब तक यहा हम ये जुंतर मंतर चोड़ेंगे नहीं क्या कर लेंगे, बैटे रहेंगे, साठ दिन तो हो गए, हमें सब बैटे रहेंगे, मांग तो पुरी ओनाधाईगे क्या साथ साल भी हो जाएंगे या प्राण जाएं दो जाएं है ना हम क्या करेंगे हम लोग जो है मजबूर शेनिक है क्या है मजबूरी में आये हैं भुबुक्षितम किम नकरोती पापम भुका क्या पाप नहीं करता है इसलिए हम लोग जो यहां बैठे रहेंगे जो कि धर्म का खतम हो रहा है यदा यदा ही धर्मश्य गिलानी भारत भौती भारत है अब्युस्तानम धर्मश्य तद आतमानम स्रजब में हम प्रित्रानाय शादूनाम विनाशाय के दुस्कृताम हैं जब इनको विनाश होना होगा न तो यह हमारे को जो है हमारी मांगों को मंजूर नहीं करेंगे और यदि इनको मांगे मंजूर नहीं करेंगे तो हम यह कहते हैं आज जारे वरक्ठ के नीच हम संक्यावल दिखा रहे हैं अब संक्यावल को भी यह नहीं माल रहें तो देखे सुनिए इस देश में जो हैं हम सब एक जुट हैं लेकिन यह कुछ जेचंद हरा तो वह जेचंद जो है इस यह बातें जो बनाते रहेंगे पूरी नहीं है तो साथ दीन क्या साथ साल यहाई पे बैठे रहेंगे और वोट की चोड़ देंगे अगर हमारी बात नहीं मानेंगे तो इनकी सत्ता गिरा देंगे इनलोगों को 60 दिन हो चुका है, लेकिन सरकार यहां से बहुत कम दूरी पे संसतवावन है, अभी तक इन लोग की बात सुनी नहीं जा रही है। आप लोगों क्या लग रहा है कि कब तक इनकी बात सुनी जाएगी क्या होगा इनकी मांगे पूरी होगी नहीं होगी जो भी आपकी राहे है अपनी राहे कमेंट बॉक्स में जरूड़ा